और इस वक्त हमारे साथ देवकी नंदन ठाकुर जी बकाइदा अमेरिका से इस वक्त जुड़े हैं जब उनको ये खबर मिली के तिरुपती बाला जी के प्रसाद में गौवश की चर्बी पाई गई है ये रिपोर्ट आप जानते हैं इसने तहलका मचा दिया है बहुत से लो अपने एक खबर सुनी तो पहली बात जो आपके जहन में आई वो क्या थी सबसे बूरी बात तो यह है कि जिन लोगों को उस मंदिर की संस्था में रखा गया और ऐसे लोगों को रखा गया जिनकी अनातन में धर्म में सर्दाई नहीं बहुत पूजा में उनका कोई श्रद का मैं तो नहीं जानते वो लोगों को मंदिर की विवस्ता में रख दिया गया है कि आप मंदिर की विवस्ता देखिए आप इनकी विवस्ता देखिए यही हम लोग सनातनियों का सबसे बुरा वो है सबसे बुरी पात तो यही हम लोगों के साथ में कि सब के धर्मों की चिंता सम करते हैं लेकिन हिंदु धर्म की चिंता कोई नहीं करता है प्रशाद में मिलाने का मतलब है कि आपने भगवान को असुद मास जिस धर्म में प्याज लेसुन तक खाने के लिए मना किया जाता है उस धर्म में भगवान के प्रशाद में पस्वों की चर कोई इतना बड़ा फ्रोड हम लोगों के साथ कर सकता है बिकुल भी बिलीव नहीं हुआ है मैं तो कह रहा हूं कोई भी क्यों नहीं हो उसे इतनी की खत्वर सजा मिलनी चाहिए कि उसे नानी याद आ जाए उसे चड़ी का दूद याद आ जाए और इसकी भरपाई नहीं हो सकती हमारे साथ एक डिबेट में विवेक शिवास्तर जी उन्होंने का कोई एक आदमी थोड़ी होगा यह तो जहां से मंगाये जा रहा है जहां पर ये नकली घी की या इस तरीके के घी की फैक्टरी है वो होगा और सबके सब इसमें हिंदु होंगे मैं आपसे एक बात कुछ रहा हूँ विवेक हीन लोग नहीं समझेंगे कि मतलब क्या है परशाद आप विवेक हीन लोगों को टीवी चैनलों पर बैठा बैठा के हमारे सनातर्म का मज़ा पड़ों आएंगे आप ऐसे लोगों को बुला है क्यों जाता है जिनकी प्रशाद में निष्ठा नहीं जिसमें भगवान की निष्ठा नहीं जिनमें गीता में बागवत में पुरो रामाण में निष्ठा नहीं वो क्या जाने प्रशाद का मतलब इन लोगों की उकात क्या है जो भगवान के चलाएंगे उसे है तो आपकी जिम्मेदारी है ना आपकी जिम्मेदारी है का डिया है प्रेसाद करने में और भर दाने चर्च जो पनाने में और धर्मों में crosscutting किये कभी और जो तिरुपा दिवाला जी का धना आ रहा है उसे लेने में crosscutting किये उन्हों कभी किसी ने भी वो तो सम्मझे से लेते जाएं वह यह चीजें देने लाया कि है कि अब भगवाल के प्रशायत में ये देंगे हम मैं ये निश्यत कह रहा हूं कोई माने ना माने ये सडियन्त रहे कोई कुछ भी कहता रहे कोई कुछ भी कहता रहे हमारी आस्था को नुकसान पहुंचाने का ये सबसे बड़ा सडियन्त कि लोग कुछ नहीं लेंगे हो सकता है आप ये जो चल र प्रशाद तो मैं अभी तक मैं। प्रशाद तो मुझ तक पहुंची गया और उस मेरी आस्था को नुक्सान पहुंचाने वाला कौन है? मैं पूछता हूं संबेदान उसे क्या सजा देगा? मैं अकेला नहीं पूछता हूं करोडों करोडों लोग पूछते हैं जिनोंने वो तिरूपति बाला जी का प्रशाद ग्रहन किया है इसका जिम्मेदार कौन है उसे फांसी पे कोट चड़ाएगा? उनोने हमारे सरीर को नुक्सान नहीं पहुंचाया हमारी आत्मा, ब्रत, हव मारे सरांतन को नुक्सान पहुंचा है और अगर ऐसे लोगों को सजाब नहीं मिली, तो हम यहीं मानेगे कि भारत में हिंजुओं का कोई नहीं है, भारत के सम्विधान में कोई भी जगे हम सनातनियों की नहीं है, जहां दूर से आई वो लोगों. मैंने आपके साथ बहुत बहस की है, बहुत मसलूपर आप हमारे साथ, मैंने इतना गुस्से में आपको कभी नहीं देखा, इतना तो मैं जामती है। मैं सच बतारी ह편ा को मैं आपके हर भावना की Qadr करती हूं को और मैं मैं जान रही हूं कि आपको कितना दुख comprainer अप कितने कश्ट में इस वक्त है और ऐसे सौग करोर हिंदू हैं इस वक्त कष्ट में है और इसी लिए अब इस मसले को यहां रोक देना काफी नहीं है इसकी जड़ तक जाना जरूरी है आप अपना ख्याल रखिएगा देव की नंदन जी बहुत-बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए तो देव की नंदन जी यह वहांगा ऐसे लो इसलिए मैं कहता हूँ कि मंदिर हमेशा एक सनातन बोड के तहत होने चाहिए ना कि सरकार देव की नंदन जी बहुत-बहुत शुक्रिया अपना ख्याल रखिएगा तो देव की नंदन ठाकुर भावुक हुए और यह कहने लगे कि जब तक फासी नहीं यह समझ लीजेगा क सनातनियों का इस देश में के कोई नहीं कि सम लीजे बहुत हुए में कि सthis दूदिक लृषब सतस्कत की साधाय समझ भावुक हुए बाहुत रहता है